हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। आज की वीडियो में हम लोग करने वाले हैं आ, class 6 मैथ की बुक का, यानी कि जो rs Aggarwal आ, की बुक है, ठीक है, मैथमेटिक्स फॉर class 6। तो rs Aggarwal की किताब से आज हम लोग करने वाले हैं एक्सरसाइज 2E के आ, जितने प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व करेंगे, ठीक है। चूँकि यहाँ पर आपको निकालना है एलसीएम, ठीक है, और एलसीएम आपको पता है कि क्या होता है, लोएस्ट कॉमन मल्टीपल होता है, ठीक है। लोएस्ट कॉमन मल्टीपल का मतलब ये हुआ कि यहाँ पर जो भी नंबर दिया गया जाएगा आपको, इसके सबसे पहले यानी कि सबसे छोटे मल्टीपल्स, यानी कि जो इसका भी मल्टीपल हो इसका भी मल्टीपल हो, दोनों का वो कौन सा मल्टीपल है जो कॉमन है, इसमें भी आए और इसका भी मल्टीपल हो, ठीक है, वो सबसे छोटा मल्टीपल होना चाहिए, ठीक है। तो ये आपको फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पर हम लोग करेंगे प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से, यानी कि अभाज्य गुणन खंडन विधि से, और हम लोग करेंगे इसमें जो लॉन्ग डिवीजन, जो इसका डिवीज़न मेथड होता है उससे भी हम लोग करेंगे, ठीक है। तो जो आपका डिवीज़न मेथड है वो हम लोग करेंगे, आ, कुछ क्वेश्चंस जैसे कि ये आगे के क्वेश्चंस होंगे उनको करेंगे, और जो प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड होगा वो हम लोग शुरू वाले क्वेश्चंस को करेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले कि बयालीस और तिरसठ, और ध्यान से देखिएगा मैं आपको सारे रूल्स समझाऊंगा भी, ठीक है। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं, इसमें बयालीस और तिरसठ का आपको निकालना है एच एल सी एम, ठीक है। तो हम लोग के पास जो बयालीस और तिरसठ दिया गया है ना, तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर बयालीस का प्राइम फैक्टराइजेशन निकालेंगे, यानी कि अभाज्य गुणन खंडन करेंगे इसका, ठीक है। तो दो से सब सबसे पहले मैं आपको बता दूं, इसको करने से पहले प्राइम फैक्टराइजेशन आप लोग को पता है, बट फिर भी आज मैं आपको थोड़ी सा इसका हिंट दे देता हूँ कि कभी भी आप प्राइम फैक्टराइजेशन कीजिए तो शुरू कीजिए दो से, यानी कि यहाँ पर मैं लिख देता हूँ और इसको याद रखिएगा, दो से पहले चेक करना है, ठीक, किसी भी नंबर को कि भाग लग रहा है कि नहीं लग रहा है। अगर दो से नहीं डिवाइड हो रहा है तो थ्री से चेक करना है, अगर थ्री से भी नहीं डिवाइड हो रहा है तो आपको फाइव से चेक करना है, फाइव से भी अगर नहीं हो रहा है तो सेवन से ट्राई करना है, सेवन से नहीं हो रहा है तो आपको इलेवन से ट्राई करना है, इलेवन से नहीं हो रहा है तो थर्टीन से ट्राई करना है, थर्टीन से नहीं हो रहा है तो सेवनटीन से, नहीं हो रहा है तो नाइनटीन से। इसी तरीके से आपको जितने प्राइम नंबर है सिर्फ उतनी से भाग लगाना है, ठीक है। चलिए, तो आपको करना क्या है, दो से यहाँ पर पहले ट्राई कीजिएगा तो दो से लग जाएगा भाग, इक्कीस हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद फिर देखो यहाँ दो से लग नहीं रहा है तो तीन से लगाएंगे, तीन सत्ते इक्कीस हो जाएगा, और ये अब सात से लग गया, सात इक्यावन सात हो गया, ठीक है। उसी तरीके से हम लोग तिरसठ का निकालेंगे, तो तिरसठ में जब देखेंगे हम लोग तो थ्री से लगेगा, टू से लगेगा नहीं, इक्कीस या तिरसठ हो रहा है, और तीन से जब इक्कीस में भाग लगाएंगे तो सात आ जाएगा। अब इसमें लगेगा नहीं तो सात इक्यावन सात लगा देंगे, ठीक है। अब देखो यहाँ पर कैसे करेंगे, बयालीस बराबर two into three into seven करेंगे और तिरसठ बराबर लिखेंगे यहाँ पर थ्री इंटू थ्री इंटू सेवन। अब यहाँ पर क्या होता है, देखो इसको दो तरीके से आप बना सकते हैं। एक तो ये है कि आप इसमें देखो कि ऐसे कर दो, ये देखो यहाँ पर तीन मिल रहा है ना, जो मिल रहा है उसको आप ऐसे घेर घेर दो ऐसे सर्कल, यानी कि तीन मिल रहा है, ठीक है, और सात भी मिल रहा है, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिखो एच सी एफ, सॉरी ये एच सी एफ का तरीका हुआ कि आप एच सी एफ निकालोगे, लेकिन हमें तो निकालना है एल सी एम। तो एल सी एम में क्या करेंगे हम लोग, ये एच सी एफ का तरीका हो गया, ठीक है, कि आप क्या करते हो इसको जो मिल रहा होता है उसको ऐसे घेर देते हो और यहाँ पर तीन गुने सात करके ये हो गया आपका एच सी एफ। लेकिन आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है एल सी एम। तो एल सी एम में क्या करेंगे हम, इसको एक बार लिखेंगे दो गुने तीन गुने सात, और इसको लिखेंगे तीन का पावर दो गुने सात। देखो ये मैंने इसलिए लिख दिया क्योंकि यहाँ पर मैंने इसको घेर दिया था, इसलिए मैंने यहाँ पर लिख दिया, ठीक है। अब ये देखो यहाँ पर तीन गुने तीन था ना, तो हम लोग ने क्या किया, हम लोगों ने क्या किया यहाँ पर कि तीन गुने तीन था तो तीन का पावर दो लिख दिया। अगर तीन गुने तीन गुने तीन तीन बार होता तो तीन का पावर तीन लिखते, ठीक है। अब देखो एलसीएम क्या होगा, यहाँ पर लिखेंगे एलसीएम और यहाँ ब्रैकेट में कर देंगे फोर्टी टू सिक्सटी थ्री। इसका मतलब क्या हो गया कि बयालीस और तिरसठ का जो एलसीएम होगा वो कितना होगा। देखो इसमें कौन कौन से नंबर आए हैं, तो टू आया हुआ है, उसके बाद थ्री आया है, उसके बाद सेवन आया है, ठीक है। बीच में आप गुना का चिन्ह लगा दीजिए और देखिए ती दो पे मैक्सिमम पावर कितना है, तो दो पर मैक्सिमम पावर एक है और तो कहीं दो है नहीं, तो एक ही रहने देंगे। और तीन पे देखो तीन पर एक है और यहाँ तीन पर दो पावर में है, तो यहाँ पर दो रख दो, ठीक है, और इंटू सेवन कर दो। अब क्या हो जाएगा देखो दो गुने तीन तिया नौ इंटू सात कितना हो जाएगा, दो नंबर अट्ठारह सत्ते एक सौ छब्बीस, ये आपका आंसर हो गया। इसी तरीके से आपको बनाना है। चलो दूसरा क्वेश्चन भी देखते हैं इसी का। दूसरा क्वेश्चन में आपको सिक्सटी का निकालना है और सेवेंटी फाइव का। तो सिक्सटी का निकालोगे तो दो से लगाएंगे तीस होगा, दो से लगाएंगे पंद्रह होगा और तीन से लगाएंगे तीन पंचे पंद्रह और पाँच का ही पाँच हो जाएगा। और उसके बाद हम लोग को पचहत्तर का लगाना है, तो पचहत्तर का क्या हो जाएगा, तीन से लगेगा, ये दो से लगेगा नहीं, पच्चीस या पचहत्तर, पाँच पच्चीस हो जाएगा और पाँच का ही पाँच हो जाएगा। इसके बाद हम लोग इसका एलसीएम निकालेंगे, तो पहले हम लिखते हैं सिक्सटी और यहाँ पर लिख देंगे दो गुने दो तीन गुने पाँच। उसके बाद पचहत्तर को लिखेंगे हम लोग तीन गुने पाँच इंटू फाइव फाइव, ठीक है। तो यहाँ पर देखो क्या हो गया, दो का पावर दो इंटू तीन इंटू पाँच। इसके बाद क्या होगा, तीन इंटू पाँच का स्क्वायर। अब एलसीएम बराबर क्या हो जाएगा, एलसीएम और ब्रैकेट में आपको लिख देना है सिक्सटी और सेवेंटी फाइव। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो ध्यान से क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे कौन कौन से नंबर आए हैं वो आपको पहले लिख देना है। देखो दो तीन और पाँच ये तो आया हुआ है, तो टू थ्री और फाइव लिख देना है। अब देखो दो पर मैक्सिमम पावर कितना है, तो दो पर मैक्सिमम पावर टू है तो टू लिख देना है। थ्री पर तो यहाँ वन है, इधर भी वन है तो वन ही होगा, और फाइव पे तो यहाँ वन है, यहाँ टू है तो टू हो जाएगा। अब देखो दो दूनी चार, चार तिया बारह, बारह और यहाँ पे हो गया पच्चीस, पाँच पच्चीस हो गया। तो देखो ये हो जाएगा, जब तीनों को गुना करोगे चार तिया बारह, बारह को पच्चीस से गुना करोगे तो आंसर आएगा आपका तीन सौ, और यही आपका एलसीएम हो गया, ठीक है। बात समझ में आ गई। चलिए उसके बाद चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि आपका तीसरा क्वेश्चन है और इसमें कहता है बारह, अट्ठारह और बीस का निकालना है। तो बारह का निकालो, पहले प्राइम फैक्टराइजेशन करो, ठीक है। देखो ये प्राइम फैक्टराइजेशन बार बार करना पड़ रहा है, ठीक है, तो मैं यहाँ पर इसलिए अब इसको आपके सामने मैं बार बार नहीं करूँगा, ये मैं आपको कर देता हूँ, ठीक है, जल्दी जल्दी। उसके बाद अट्ठारह का करोगे तो अट्ठारह का हो जाएगा दो नंबर अट्ठारह, तीन तीन नौ और तीन इकाई तीन हो जाएगा। और बीस का करोगे तो दो दाहें के बीस होगा, दो पंचे दस होगा और पाँच इकाई पाँच होगा, ठीक है। अब यहाँ पर एलसीएम निकालने के लिए पहले हम बारह करेंगे, अट्ठारह करेंगे, बीस करेंगे यहाँ पर, और बारह का लिख देंगे दो गुने दो है तो दो गुने दो इंटू तीन लिख दिया, अठारह का दो गुने तीन गुने तीन लिख दिया और बीस का दो गुने दो गुने पाँच कर दिया। क्या बन जाएगा, दो का पावर दो इंटू तीन, ये क्या हो जाएगा दो गुने तीन का स्क्वायर और ये क्या हो जाएगा दो का स्क्वायर इंटू पाँच। अब एलसीएम निकालना है आपको बारह, अट्ठारह और बीस का, तो क्या बन जाएगा, देखो इसमें कौन कौन से नंबर आए हैं, दो तीन पाँच आया है। दो का मैक्सिमम पावर कितना है, दो है, ठीक है, हालांकि एक भी है लेकिन एक हमको लेना नहीं, हमको बड़ा वाला लेना है, ठीक है। तीन का एक है पावर और तीन का दो है तो दो ले लेंगे। पाँच का एक ही पावर है, कितना हो जाएगा दो दूनी चार, तीन का तीन तिया नौ और गुने पाँच। जब इसको आप गुना कीजिएगा ना तो आपका आंसर आ जाएगा वन एट्टी, ठीक है, कितना आ जाएगा वन एट्टी, ये आपका आंसर हो गया, ठीक है, एलसीएम हो गया। उसके बाद हम लोग आते हैं चौथे क्वेश्चन की तरफ। चौथा क्वेश्चन में क्या है आपका, छत्तीस साठ बहत्तर, ठीक है, छत्तीस साठ और बहत्तर। तो इसका हम आपको यहाँ पर हमने आपको कर दिया है, छत्तीस का क्या हो जाएगा दो गुने दो तीन गुने तीन, और साठ का क्या हो जाएगा दो इंटू दो इंटू थ्री इंटू फाइव, और सेवेंटी टू का हो जाएगा two into two into two into three into three. अब देखो यहाँ पे क्या करना है आपको, देखो छत्तीस है ना तो इसको लिख दीजिए दो का पावर दो और तीन का पावर दो, साठ को लिखिएगा दो का पावर दो तीन गुने पाँच, इसके बाद लिखिएगा दो का पावर तीन इंटू तीन का पावर दो। एलसीएम क्या हो जाएगा, मैं यहाँ पर सिर्फ एलसीएम लिखता हूँ, ठीक है। एलसीएम क्या हो जाएगा आपको, देखो इसमें कौन कौन से नंबर आए हैं, दो तीन पाँच यहाँ पर भी आया हुआ है। अब दो का पावर मैक्सिमम कितना है, दो का पावर मैक्सिमम है दो, तीन का पावर कितना है मैक्सिमम दो है, और पाँच का पावर मैक्सिमम कितना है एक है, तो एक लिखेंगे नहीं, ठीक है। कितना हो जाएगा दो दूनी चार, तीन तिया नौ और पच्चीस आ जाएगा, तो पच्चीस चौका सौ नमा नौ सौ हो जाएगा। नहीं नहीं नहीं, आ, दो का पावर मैक्सिमम कितना है यहाँ पर, देखो यहाँ पर तीन है, तीन बार लिखा हुआ है ना, तो यहाँ पर तीन हो जाएगा, तो मैक्सिमम आपको तीन ले लेना है, ठीक है। तो दो तिया कितना हो जाएगा आठ हो जाएगा, ठीक है, दो दूना चार दूना आठ हो जाएगा, आठ नौ बहत्तर, और बहत्तर को जब हम करेंगे किससे, पच्चीस से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच का पावर कितना है जी, अरे यार पाँच का पावर एक ही है ना, तो पाँच पाँच ही हो जाएगा, पाँच अट्ठे चालीस नंबर तीन सौ साठ, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। बस इसको गुना करना है, ये देखना है आपको कि मैक्सिमम पाँच यहाँ पर क्या है, एक है पावर में, तो पाँच आपको एक ही लेना है, तो यहाँ पर मैंने पच्चीस लिख दिया था, पाँच का पाँच ही लिखना है, ठीक है। तीन तिया नौ हो जाएगा, तीन का पावर तीन, दो का पावर तीन आठ हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया। चलिए उसके बाद आपका जो अगला क्वेश्चन है इसमें वो है आपका छत्तीस चालीस और एक सौ छब्बीस का है ना। तो पाँचवा में क्या आपको छत्तीस का, चालीस का और एक सौ छब्बीस का निकालना है, ठीक है। इसके बाद आपको करना क्या है, छत्तीस का यहाँ पर आपको लिखना है। देखो मैं एक स्टेप आपका स्किप कर रहा हूँ, ठीक है, चूँकि वीडियो में ज़्यादा अगर करेंगे तो ज़्यादा लंबी हो जाएगी और पूरा क्वेश्चन ही बताना है। देखो दो का पावर दो लिख दीजिए, ठीक है, इंटू तीन का पावर दो, फिर यहाँ पर देखो चालीस है तो इसका क्या हो जाएगा एक दो तीन, तो दो का पावर तीन लिख दीजिए इंटू पाँच लिख दीजिए। उसके बाद एक सौ छब्बीस है तो इसको आप लिख सकते हैं दो इंटू तीन का पावर दो इंटू सात लिख दीजिए। और यहाँ पर आपको एलसीएम लिख देना है क्या, तो देखो यहाँ पर सबसे पहले देखो दो है, तीन है, पाँच है और सात है, है ना। दो भी आया, तीन भी आया, पाँच भी है, सात भी है। अब दो का पावर मैक्सिमम कितना है, देखो यहाँ पर दो है, यहाँ तीन है, यहाँ एक है, तो पावर में मैक्सिमम तीन हो जाएगा। और तीन का जो पावर है यहाँ पर दो है, यहाँ पर भी दो है, तो दो ही लिखिएगा। और पाँच का पावर एक है, एक लिख दीजिए, सात का पावर एक है। अब क्या हो जाएगा, दो दूना चार दूना आठ हो जाएगा, दो का पावर, तीन का पावर तीन हो जाएगा नौ और पाँच गुने सात। अब सबको जब गुना करोगे ना, आठ को नौ से, फिर पाँच से, फिर सात से, जब सबको मल्टीप्लाई कीजिएगा तो आपका आंसर आएगा पच्चीस सौ बीस और यही आपका क्या हो जाएगा, एलसीएम हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आते हैं छठा क्वेश्चन। छठा क्वेश्चन क्या है इसमें, तो आपका यहाँ पर दिया सोलह अट्ठाईस चालीस सतहत्तर, तो इसको हम लोग करेंगे डिवीज़न मेथड से, ठीक है। सोलह अट्ठाईस चालीस सतहत्तर, इसमें क्या होता है कि आपको ये देखना पड़ता है कि ये सब नंबर किससे भाग लग रहा है, ठीक है, सब नंबर किससे भाग लग रहा है। कम से कम दो नंबर आपके पास होने चाहिए, एटलीस्ट कम से कम दो संख्या ऐसी होनी चाहिए जो भाग लग सके, तभी आप वो नंबर यहाँ पर लिखिएगा। जैसे हम देख पा रहे हैं यहाँ पर दो से लग रहा है, ये भी लगेगा, ये भी, ये भी, तीन नंबर है हमारे पास जो तीन से, ए, सॉरी दो से लगेगा, तो दो से हम भाग लाएंगे, दो अट्ठे सोलह, चौदह दूनी अट्ठाईस, बीस दूनी चालीस और सतहत्तर नहीं लगेगा ना, तो सतहत्तर को ऐसे ही लिख देंगे, ठीक है, कोई परेशानी की बात नहीं है। अब फिर देखोगे तो यहाँ दो से लग रहा है, दो से लग रहा है, दो से लग रहा है, तो फिर हम दो से ही लगाएंगे, दो चौके आठ हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम लोग लगाएंगे दो सत्ते चौदह, दो दाएँ के बीस और यहाँ सतहत्तर आ जाएगा। अब देखो यहाँ पर दो से फिर लग रहा है, दो दूनी चार हो जाएगा, सात दो पंचे दस और यहाँ सतहत्तर आ गया। अब देखो दो से लगेगा नहीं, ठीक है ना, और पाँच से एक ही नंबर लग रहा है, ठीक है, दो से भी एक लग रहा है, पाँच से भी एक लग रहा है, लेकिन सात से लग रहा है, दो नंबर लग रहा है, ठीक है, तो सात से लगाएंगे, दो लगेगा नहीं तो दो ही लिख देंगे, सात का सात हो जाएगा, पाँच और सात ग्यारह ही है सतहत्तर, यानी कि ग्यारह सत्तर सतहत्तर, ठीक है, तो सात से भाग लगेगा सतहत्तर में तो ग्यारह आ गया। अब देखो ये किसी भी नंबर से नहीं लग रहा है, दो से भी एक नंबर लगेगा, पाँच से भी, तो हम लोग लगाएंगे नहीं, छोड़ देंगे ऐसे, ठीक है। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, इसको दो से लगा देंगे, फिर ऐसा नहीं करना आपको, यहाँ पर ये नंबर आ रहा है छोड़ देना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर लिखना है एलसीएम। एलसीएम क्या हो जाएगा, तो इन सब नंबर को एक साथ मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। दो, यहाँ पे एक बार और दो लिखेंगे, फिर ये वाला दो लिखेंगे और फिर ये वाला सात लिखेंगे, जैसे जो आया हुआ है वैसे लिखेंगे, फिर ये वाला दो लिखेंगे और फिर इस वाले पाँच को और ग्यारह को, और सबको मल्टीप्लाई कर देंगे। कैसे, दो दूनी चार होता है, चार में दो से गुना करेंगे आठ होगा, आठ में सात से गुना करेंगे छप्पन होगा, छप्पन में दो से गुना करेंगे एक सौ बारह हो जाएगा, ठीक है, एक सौ बारह हो गया, और ग्यारह पंचे पचपन हो गया, तो एक सौ बारह और पचपन को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा सिक्स वन सिक्स ज़ीरो, यही आपका एलसीएम हो गया, ठीक है।
इसके बाद जो आपका सातवां क्वेश्चन है, इसमें आपको क्या करना है, अट्ठाईस, छत्तीस, पैंतालीस और साठ का एलसीएम निकालना है। तो यहाँ भी हम लोग देखो क्या करेंगे, सबसे पहले देखो दो से भाग लग रहा है ना, दो से ये भी कट रहा है, दो से ये भी कट रहा है, दो से ये भी कट रहा है, तो दो से लगाओ, चौदह दूनी होता है अट्ठाईस, अठारह दूनी होता है छत्तीस, पैंतालीस नहीं लगेगा तो पैंतालीस लिख देंगे, सिक्सटी में दो से भाग लगाएंगे तो तीस आ जाएगा। फिर दो से लग रहा है, दो से लगाओ, सात दूनी चौदह, नौ दूनी अट्ठारह, पैंतालीस का पैंतालीस ही लिख दो और तीस का पंद्रह हो जाएगा, ठीक है, तीस में दो से भाग पंद्रह हो जाएगा। अब देखो यहाँ पर दो से लग रहा है, कोई भी नहीं लग रहा है, तो अब तीन से ट्राई करो, तो तीन से क्या है, ये नहीं लगेगा, ये तो लगेगा, ये भी लगेगा, ये भी लगेगा, तो तीन से लगा देंगे। तीन को भाग लगाएंगे साथ में सात, कुछ नहीं आएगा तो मतलब सात, जो भाग नहीं लगेगा जिसमें उसको ऐसे उतार देना है। फिर नौ में भाग लगाएंगे तीन से तो तीन आ जाएगा, पैंतालीस में तीन से भाग लगाएंगे तो पंद्रह आ जाएगा, पंद्रह में तीन से भाग लगाएंगे तो पाँच आ जाएगा। अब यहाँ पर देखो तो तीन से एक कट रही है और एक कट रही है, कम से कम दो कटना चाहिए ना, तो तीन फिर से लगाएंगे, तीन सत्ते यहाँ पर सात ही हो जाएगा, ठीक है, मतलब सात का सात लिख देंगे, तीन इकाई तीन हो जाएगा, पंद्रह में तीन से भाग लगाएंगे पाँच हो जाएगा और ये पाँच ऐसे ही लिख देंगे। अब तीन से भी नहीं कट रहा है, अब पाँच से कट रहा है, तो पाँच क्या लिखेंगे, सात ऐसे लिख देंगे, एक पाँच इकाई पाँच हो जाएगा, पाँच इकाई पाँच। अब एलसीएम क्या हो जाएगा, तो एलसीएम में आपको सारे नंबर को नोट कर देना है, दो गुने दो, तीन गुने तीन, पाँच गुने सात, कितना हो जाएगा, दो दूनी चार तीन बारह, बारह छत्तीस पंचे एक सौ अस्सी सत्ते, कितना हो जाएगा, एक सौ छब्बीस, यानी कि एक सौ छब्बीस और जीरो, ये आपका बारह सौ साठ एलसीएम हो गया, ठीक है। आठवां क्वेश्चन देखो क्या है, आठवां में क्या है आपका, थोड़ा सा बड़ा नंबर है तो ध्यान से देखिए, एक सौ चौवालीस है, एक सौ अस्सी है और तीन सौ चौरासी है। तो दो से ट्राई करो पहले, <coughs> दो से ट्राई करोगे तो क्या होगा, बहत्तर आ जाएगा, फिर नब्बे दूनी एक सौ अस्सी हो जाएगा और उन्नीस दूना अड़तीस यानी कि एक सौ बानवे आ जाएगा। फिर दो से ट्राई करेंगे तो छत्तीस आ जाएगा, पैंतालीस हो जाएगा, पैंतालीस नब्बे, नौ दूनी अट्ठारह और छः दूनी बारह छियानवे हो गया। नहीं आएगा आपको ऐसे करने तो एक सौ बिरानवे अलग से भाग लगाएगा, ठीक है, एक सौ बिरानवे लिखिएगा और उसमें दो से भाग लगाएगा, तो देखिए क्वोशेंट कितना आ रहा है, क्वोशेंट को यहाँ लिख देना है। फिर दो से लगेगा तो दो से देखो छत्तीस में भाग लगाएं तो अट्ठारह आ जाएगा, पैंतालीस में भाग तो लगेगा नहीं तो पैंतालीस ही लिख देंगे, और छियानवे में दो से भाग लगाएं तो अड़तालीस आ जाएगा, अड़तालीस लिख देंगे। फिर दो से लगाएंगे दो नंबर अट्ठारह हो जाएगा, पैंतालीस की जगह पैंतालीस ही लिखेंगे, अड़तालीस में कितना हो जाएगा, चौबीस ना अड़तालीस हो जाएगा। फिर क्या हो जाएगा, अब देखो दो से ये तो कट रहा है बट ये दोनों नहीं कट रहा है, तो तीन से लग रहा है, तीन से ये ये लग जाएगा, सब लग जाएगा, तो तीन से लगाओ तो तीन तिया नौ हो जाएगा, पंद्रह तिया पैंतालीस हो जाएगा और आठ तिरिक चौबीस हो जाएगा। फिर क्या हो जाएगा, तीन से एक दोनों नंबर कट रहा है तो तीन इकाई तीन हो जाएगा, तीन पंचे पंद्रह हो जाएगा और आठ के आठ ही लिख देंगे। अब यहाँ पर देखो पाँच आठ अलग अलग नंबर आ गया, तो अब आपको एलसीएम कैसे निकालना है, तो एलसीएम लिखेगा, एलसीएम बराबर दो है ना, ये वाला दो लिख दिया, two into two into two into two और three into three into five into eight, सबको गुना कर दीजिएगा एक साथ मिला के, दो को दो से गुना कीजिएगा, फिर दो से गुना कीजिएगा, फिर उसको दो से गुना कीजिएगा, फिर तीन को उससे गुना कीजिएगा, फिर जितना आएगा उसमें फिर तीन से मल्टीप्लाई, फिर पाँच से मल्टीप्लाई, फिर आठ से मल्टीप्लाई। तो जब ऐसा करेंगे देखो दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह हो गया, सोलह लिख दिया, तीन तिया नौ हो गया और आठ पंचे चालीस हो गया। अब इसको गुना करोगे सोलह नंबर होता है एक सौ चौवालीस, इसको जब चालीस से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा पाँच सौ छिहत्तर और यहाँ जीरो यानी कि सत्तावन सौ साठ, ये हो गया आपका आंसर, ठीक है। तो आपका जो आठवां क्वेश्चन था वो भी सॉल्व हो गया है।
अब आते हैं नौवां क्वेश्चन की तरफ। नौवां क्वेश्चन में क्या है, forty eight, sixty four, seventy two, ninety six, one hundred eight. देखो कई सारे बच्चे क्या करते हैं, सीधा बारह से लगा देते हैं। देखो वो भी कर सकते हो, लेकिन आपको वो प्रोसेस नहीं, आपको हल्के से लेना है। इनके पहले शुरुआत दो से ही करनी है। दो से लगेगा चौबीस हो जाएगा, बत्तीस गुना चौंसठ करना है, छत्तीस गुना बहत्तर करना है, अड़तालीस गुना छियानवे करना है और चौवन दूनी एक सौ आठ कर देना है। फिर दो से लगाना है तो दो से बारह दूनी चौबीस हो जाएगा, सोलह दूनी बत्तीस हो जाएगा, अठारह दूनी छत्तीस हो जाएगा, चौबीस गुना अड़तालीस और सत्ताईस गुना चौवन हो जाएगा। फिर दो से लगाएंगे तो दो छक्के बारह हो जाएगा, दो अट्ठे सोलह हो जाएगा, दो नंबर अट्ठारह हो जाएगा, बारह दूनी चौबीस हो जाएगा, सत्ताईस का सत्ताईस लिख देंगे। फिर दो से कट रहा है, दो तिया छः हो जाएगा, दो चौके आठ हो जाएगा, दो नंबर यहाँ पर नौ की जगह नौ ही लिख देंगे, दो छक्के बारह और सत्ताईस हो जाएगा। फिर दो से लग रहा है तो दो से लगाएंगे, तीन के तीन ही लिखेंगे, दो दूनी चार, नौ के नौ ही लिखेंगे, दो तिया छः और सत्ताईस लिख देंगे। अब देखो यहाँ दो से कोई भी नहीं कट रहा है, अब तीन से कट रहा है, तीन इकाई तीन लिख देंगे, दो की जगह दो ही लिखेंगे, तीन तिया नौ हो जाएगा, तीन इकाई तीन हो जाएगा, तीन नंबर सत्ताईस। फिर तीन से लगाएंगे तो तीन इकाई ही हो जाएगा, तीन दो की जगह दो ही, तीन इकाई तीन, एक और तीन तिया नौ। अब तो कोई लग नहीं रहा है, ठीक है, अलग अलग नंबर आ गया। तो यहाँ पर एलसीएम बराबर हो जाएगा, देखो two into two into two into two into three into three into two into three कितना हो जाएगा। देखो यहाँ पर गुना करोगे, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, सोलह दूनी बत्तीस हो गया, तो यहाँ बत्तीस लिख दो। उसके बाद तीन तिया नौ, नौ दूनी अट्ठारह, अठारह त्रिक चौवन हो गया, तो चौवन लिख दो। अब बत्तीस को चौवन से मल्टीप्लाई करो, सत्रह सौ अट्ठाईस, ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन था टू ई का, एक से लेकर नाइन तक मैंने समझा दिया है। और अगली वीडियो में हम लोग आगे के क्वेश्चन करेंगे, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो गई है, आप लोग भी बना बना के थक गए होंगे, इसलिए थोड़ा रेस्ट कर लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसके आगे के प्रॉब्लम को शेयर करेंगे, सॉल्व करेंगे। आप लोग से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों से, सभी ग्रुप्स में शेयर कर दीजिए, जो भी फ्रेंड आपके स्कूल के हैं, जो आपकी क्लास में पढ़ते हैं, ठीक है, उनको शेयर कर दीजिए इस वीडियो का लिंक जितना ज़्यादा होगा, क्योंकि जितना ज़्यादा इस पर इस पर कमेंट और लाइक्स आएंगे उतनी ही ज़्यादा आपकी जल्दी वीडियोज़ फिर से आने लगेगी, ठीक है। और फिर मिलता हूँ फिर आपसे अगली वीडियो में, तब तक आप सब अपना ध्यान रखिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।